आज है ग्यारह अक्टूबर और हम शुरू करते हैं आज के CurrentAffairs. पहला है टेली मानस इनिशिएटिव, इसको यूनियन हेल्थ मिनिस्टर ने लॉन्च किया है। ये चौबीस घंटे अवेलेबल रहेगी, ठीक है। टेलीफोन के द्वारा इसको एक्सेस किया जा सकता है। और मानस का मतलब है यहाँ पे mental health assistant and networking across states, ठीक है। वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे था तो उसी के उपलक्ष्य में इसको लॉन्च किया गया। उसके बाद फुटबॉल फॉर स्कूल्स, इसको लॉन्च किया गया इंडिया में फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए। फुटबॉल फॉर स्कूल्स फीफा का प्रोजेक्ट है, फीफा का प्रोग्राम है, ठीक है। और फीफा ने इसको यूनेस्को के साथ मिलके लॉन्च किया था, ठीक है। इसमें इसका उद्देश्य है बच्चों का जो डेवलपमेंट होता है, एम्पावरमेंट होती है और एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए। इंडिया में नवोदय विद्यालय समिति है, वो नोडल एजेंसी होगी इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। उसके बाद इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ये 11 अक्टूबर को है और इसकी थीम है our time is now, our rights our future, ठीक है। उसके बाद conference on B twenty Indonesia global dialogue, ये इसको जो department of department for promotion of industry and internal trade है, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर में होती है वो, ठीक है। उसने और confederation of Indian industry C I I, इन दोनों ने मिलकर इसको होस्ट किया था। और बी बिजनेस ट्वेंटी की बात करें तो ये जी ट्वेंटी का ऑफिशियल डायलॉग फोरम है, ठीक है। फिर है ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन। अभी आपने रिसेंटली सुना होगा कि स्विट्ज़रलैंड ने बताया कि हमारे यहाँ इतने पैसे जमा हैं भारत, मतलब जिन जो इंडियंस हैं उनके इतने पैसे हमारे यहाँ जमा हैं, ठीक है। तो वो इस मैकेनिज्म के थ्रू होता है। इसके लिए जो गाइडलाइंस और पैरामीटर्स हैं उसको सेट किया था ओ ई सी डी ने। ओ ई सी डी मतलब organisation for economic cooperation and development, ठीक है। एनुअली ये इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती हैं जो कंट्रीज़ इसकी जिन्होंने इसको साइन किया है, ठीक है। टैक्स पर्पस से ही ये क्या कहते हैं शेयर किया जाता है। और इसमें जो भी उनके कितने फंड हैं या कितने अमाउंट जमा है और कौन किसका अकाउंट है, ये चीज़ें इन्फॉर्मेशन नहीं शेयर की जाती हैं बाहर, ठीक है, पब्लिश नहीं की जाती हैं। और ओ ई सी डी ने ही 2014 में कॉमन रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड सेट किया था, जिसमें बताया था कि कोई भी कंट्री वो दूसरी कंट्री से इनकी इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकती है, ठीक है, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं किसी दूसरी कंट्री की। और ये ऑटोमेटिकली होगा, मतलब उसके लिए उनको रिक्वेस्ट वगैरह वैसे ही नहीं करनी पड़ेगी जैसे पहले करनी पड़ती थी। उसी नियम के हिसाब से इंडिया जो है 78 कंट्रीज से अपने बैंकिंग और फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन शेयर करता है और 107 कंट्रीज से प्राप्त करता है, ठीक है। उसके बाद बताया गया कि अभी जैसे स्विस बैंक के अकाउंट डिटेल्स मिले हैं और स्विट्ज़रलैंड भी करीब 101 कंट्रीज़ को ये सारी चीज़ें बताता है, शेयर करता है उनसे, ठीक है। उसके बाद हेलीकॉप्टर इमरजेंसी मेडिकल सर्विसेज, जिसको हेम्स कहा गया, इसको प्रोजेक्ट संजीवनी के तहत लॉन्च किया गया था, ठीक है। प्रोजेक्ट संजीवनी में हेलीकॉप्टर्स की सुविधा से लोगों को एम्स जैसे ऋषि ऋषि एम्स ऋषिकेश है, ठीक है, वहाँ पहुँचाना था। और इसमें इसकी खासियत ये है कि 20 मिनट में ये डेढ़ सौ किलोमीटर रेडियस तक किसी को भी वहाँ हॉस्पिटल पहुँचा देगी, ठीक है।
उसके बाद Sveriges Riksbank prize in economic science, जिसको हम नोबेल प्राइज़ इन इकोनॉमिक्स बोलते हैं, ठीक है। क्योंकि ये जो प्राइज़ था इसको नोबेल ने अपने विल में नहीं लिखा था, ये बाद में एक स्वेरिग्स रिक्सबैंक था उसने इस्टेब्लिश किया था 1968 में और इसको हैंड ओवर कर दिया गया था रॉयल स्वीडिश एकेडमी को, और 1969 से ही वही सेलेक्ट करती हैं कि किनको ये अवार्ड देना है, ठीक है। तो इसलिए इसको इकोनॉमिक्स का नोबेल भी बोलते हैं। और इस बार तीन लोगों को मिला है, Ben S Bernanke, Douglas Diamond, Philip Dybvig, ठीक है। तो ये तीनों लोग ही यूएस से हैं और इन्होंने बैंकिंग को समझने में मदद की है, इसलिए इनको ये प्राइज़ दिया गया। फिर है कुर्द के बारे में। कुर्द का आपने नाम अक्सर सुना होगा, ठीक है। ये मुस्लिम एथनिक ग्रुप हैं, ठीक है, खासकर ये सुन्नी हैं, ठीक है। और ये जो बॉर्डर एरियाज़ हैं Armenia, Iraq, Iran, Syria, Turkey, ठीक है, इसके बॉर्डर एरियाज़ में रहते हैं। और इनकी जो लैंग्वेज है वो फ़ारसी से रिलेटेड है। ट्रीटी ऑफ सेवरेस जो वर्ल्ड वॉर वन के बाद हुई थी उसमें इनको प्रॉमिस किया गया था कि होमलैंड मिलेगा, पर वो नहीं मिला। जो ट्रीटी ऑफ लोजान हुई थी 1924 में, और इनके जो एरिया था वो डिवाइड कर दिया गया इन इन सारे कंट्रीज़ में, ठीक है। तो इनका कोई होमलैंड नहीं है। वैसे ये डिमांड कर रहे हैं कि इनको होमलैंड चाहिए। सिर्फ इराक ने इनको एक ऑटोनॉमस कुर्दिश रीजन दिया है, बाकी कहीं नहीं है, ठीक है। मतलब इनको कोई ऐसा होमलैंड नहीं मिला। आपने सुना होगा कुर्दिश ग्रुप का अक्सर कॉन्फ्लिक्ट होता है टर्की टर्किश आर्मी से, ठीक है, अक्सर न्यूज़ में रहता है वो। बात ये मैप है, इसमें दिखाया गया कि जैसे आप देखिए ईरान के नॉर्थ ईस्ट और नॉर्थ वेस्ट में है, ठीक है, इराक के नॉर्थन पार्ट में, सीरिया के नॉर्थन पार्ट में है, टर्की के ईस्टर्न पार्ट में है, आर्मेनिया के लगभग साउदर्न पार्ट में है, ठीक है। उसके बाद collective security treaty organisation C S T O जिसको कहते हैं, ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, ठीक है। ये नाटो जैसे होता है, नाटो जैसे है, ठीक है, नाटो की तरह ही है। इसमें भी यही प्रोविज़न है कि अगर किसी भी एक कंट्री पे हमला होता है तो वो सारे उस पर अटैक कर सकते हैं। इसमें Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और तजिकिस्तान है। ये छह कंट्रीज़ जब यूएसएसआर का डिक्लाइन हुआ, यूएसएसआर का जब डिसइंटीग्रेशन हुआ, उसके बाद इन लोगों ने ये एक कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी साइन की थी 1992 में, जिसको ताशकंद पैक्ट या ताशकंद ट्रीटी कहते हैं, ठीक है। बाद में लोगों ने इसको एक ऑर्गेनाइजेशन का रूप दिया 2002 में, कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर जो है मॉस्को में है, रसिया, ठीक है। फिर है Commonwealth of independent states. Commonwealth आपने सुना होगा नॉर्मली ब्रिटिश वाला, ठीक है, जिसमें इंडिया भी पार्ट है और उसमें जो ब्रिटिश के फॉर्मर कॉलोनीज़ हैं वो हैं ज़्यादातर, ठीक है। ये वाला जो था वो यूएसएसआर के डिसोल्यूशन के बाद बना था, एक एकॉर्ड साइन किया गया था, बेलवेजा एकॉर्ड 1991 में, ठीक है, जब यूएसएसआर डिसॉल्व हो गया था। इसमें अभी नाइन मेंबर्स हैं, Armenia, Azerbaijan, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Russia, Tajikistan और उज़्बेकिस्तान, ठीक है। और दो और मेंबर हैं, एक एसोसिएट मेंबर तुर्कमेनिस्तान और एक ऑब्जर्वर मेंबर मंगोलिया, ठीक है।
उसके बाद ये मैप है, ये यूएसएसआर का मैप है, जिसमें अब जो कंट्रीज अब इंडिपेंडेंट होंगी पर वो पहले जो मेंबर थी उनको भी दर्शाया गया है, और जो कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट के मेंबर है उनको भी दर्शाया गया है, ठीक है। इसको आप देख लीजिएगा। तो ये थे आज के हमारे CurrentAffairs. सुनने के लिए धन्यवाद।